जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम लोग का टॉपिक है कि bitwise operator होता क्या है। आज हम लोग देखेंगे bitwise operator full explain, एक एक पार्ट को हम लोग समझेंगे। सबसे पहले वीडियो पर नए तो वीडियो को लाइक और channel को Subscribe जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए हम लोग समझते हैं कि bitwise operator होता क्या है। तो bitwise operator are use to perform individual bits. Bitwise operator जो मेरा होता है एक इंडिविजुअल बिट्स होता है, जो कि वो रिजल्ट इंडिविजुअल बिट्स में ही देता है। ऑफ अ नंबर, वो एक नंबर के रूप में देता है, ना कि वो बाइनरी नंबर में या कोई और नंबर में। ये मेरे individual bits of a number उस टाइप में देता है नंबर जो मेरे इंडिविजुअल बिट्स में होते हैं। उसका रिजल्ट जैसे आएगा, मान लीजिए यहाँ पे कुछ दिया रहेगा, उसका अभी हम नीचे आपको बताते हैं। सबसे पहले यहाँ पे यहाँ डिफिनीशन समझ लीजिए। फिर यहाँ पे दिया है it can be used only integer. इसमें हम केवल और केवल इंटीजर डेटा टाइप को हम यूज कर सकते हैं। And float double etcetera is not use to bitwise operator. Bitwise operator में हम डबल फ्लोट किसी भी चीज़ को हम इसमें यूज नहीं कर सकते हैं, केवल और केवल हम इंटीजर डेटा टाइप को हम इसमें यूज कर सकते हैं। ठीक, अब हम समझते हैं कि bitwise operator में जो मेरे सिंबल हैं उस सिंबल को हम कहते क्या हैं। तो आप यहाँ से इसको समझ सकते हैं, bitwise operator के सिंबल्स हैं यहाँ पे, और फिर इसका यहाँ मीनिंग है। और हम एक्स और वाई का एग्जाम्पल लिए हैं, यहाँ पे एग्जाम्पल है एंड में, और इसका रिजल्ट हम देखें कि एक्स एंड बी और ए और बी और ए एक्सॉर बी का रिजल्ट क्या आएगा हम practical में भी देखेंगे। तो सबसे पहले आप इसको देख लीजिए। एंड का जो मीनिंग होता है वो bitwise And हम इसको कहते हैं, और और का जो ये होता है ये इस सिंबल का, उसको हम bitwise or कहते हैं। इसी तरह इस कैप, मान लीजिए ये कैप है, हम इसको मैथ में कैप ही कहते हैं, इसको हम Coding भाषा में bitwise or कहते हैं, और इसको हम कम्प्लीमेंट कहते हैं, कम्प्लीमेंट बिटवाइज। और ये मेरा लेफ्ट शिफ्ट है, ये मेरा राइट शिफ्ट है, आप यहाँ से इसको समझ सकते हैं। जो कि आपको यहाँ पे दिया है इंट में चार, यहाँ पे हम फोर एग्जाम्पल लिए हैं, और y equal to five, x equal to four और y equal to five, जो कि ये फोर का ये बाइनरी नंबर है, आप यहाँ से इसको निकाल सकते हैं। और ये फाइव का बाइनरी नंबर है, ये आप यहाँ से इसको देख सकते हैं। जो कि आप यहाँ से इसको देख सकते हैं। इसका सीरीज होता है वन टू फोर एट आपका ये सीरीज भी होता है, इसको आप सीरीज पता होगा बाइनरी नंबर को निकालने के लिए, ठीक। आप ये सीरीज भी देख लीजिए। और यहाँ पे अगर मान लीजिए हमको x दिया है और y दिया है, हमको x और y की वैल्यू निकालना है, तो x और y की वैल्यू हमको यहाँ पे क्या लिखना पड़ेगा, x एंड y। यहाँ पे x एंड y की वैल्यू हमको लिखना है, तो हमको यहाँ पे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। यहाँ पे जीरो जीरो, यहाँ पे वन हो जाएगा, यहाँ पे जीरो और यहाँ पे भी जीरो हो जाएगा। इसका अगर x और y की वैल्यू यहाँ पे y हो जाएगा, x एंड y की ये वैल्यू है, ठीक, यहाँ पे y हो जाएगा। तो ये x और y की वैल्यू कैसे होगा, एंड का मतलब हम इसमें मल्टीप्लाई करेंगे। ये मेरा x की वैल्यू है, <clears throat> बाइनरी नंबर यहाँ पे देखिए बाइनरी नंबर ये है, और ये y की वैल्यू है जो कि यहाँ फाइव की बाइनरी नंबर यहाँ पे दिया है, ठीक। इसका इसका गुणा करेंगे जीरो होगा, इसका इसका गुणा करेंगे एक होगा, इसका इसका गुणा करेंगे जीरो, और इसका जीरो और एक का गुणा करेंगे जीरो होगा, ठीक। अगर हम और का निकालना चाहें, इसमें x दिया है, हम ए भी ले लिए हैं, ये x और y की वैल्यू है, तो हम x और y की वैल्यू है हम इसमें लेंगे, तो ये मेरे x और y हो गया। अब x और y को हम इसमें प्लस करेंगे, और निकालने के लिए हम प्लस करते हैं और एंड निकालने के लिए हम मल्टीप्लाई करते हैं। दो यहाँ पे एग्जाम्पल्स हम लिए हैं, इसमें हम मल्टीप्लाई करेंगे और इसमें हम प्लस करेंगे, तो हम यहाँ प्लस करेंगे, जीरो जीरो प्लस करेंगे तो जीरो होगा, और यहाँ पे वन वन प्लस करेंगे तो टू होगा, लेकिन हमको यहाँ पे बाइनरी नंबर में ही चाहिए तो हम यहाँ पे वन ही लिखेंगे, क्योंकि हमारा टू नहीं होता इसमें, हमारा वन ही होता है अगर सेम होता है तो। और इसको इसको अगर प्लस करेंगे तो ये मैं यहाँ यहाँ पे आप देख लीजिए, यहाँ पे इसका जीरो हो जाएगा, और फिर इसका और इसका प्लस करेंगे तो यहाँ पे वन ही हो जाएगा, ठीक। और इसका एक्सॉर का निकालेंगे तो यहाँ पे जो सेम दिया है उसका जीरो हो जाएगा, और जो सेम दिया है यहाँ पे भी इसका जीरो हो जाएगा, और यहाँ पे भी सेम दिया है, अगर कोई भी सेम दिया है, जीरो जीरो सेम दिया है या वन वन सेम दिया है उसका जीरो जीरो हो जाएगा। अगर ये दोनों सेम नहीं दिया है तो यहाँ पे इसका एक हो जाएगा। ये मेरा रूल होता है। तो ये रिजल्ट कितना आएगा practical करने पर, अगर हम इसको practical भी करेंगे तो यहाँ पे मेरा फोर आएगा रिजल्ट में, और यहाँ पे फाइव, और इसका एक्सॉर का ये वन आएगा। तो आप यहाँ से इसको कोड भी देख सकते हैं, कोड हम लिख के लेके आए हैं जो कि हम practical भी करेंगे। तो सबसे पहले आप इसको समझिए कोड को, include studio dot H int main, तो आप लिखेंगे करली ब्रैकेट के अंदर इंट एक्स की वैल्यू रखेंगे और वाई की वैल्यू रखेंगे फोर और फाइव। प्रिंटफ में bitwise and मॉडुलस टी करेंगे, backslash n x and y करेंगे और यहाँ पे सेमी कॉलम लगाएंगे तो आपका यहाँ पे फोर रिजल्ट आ जाएगा। इसी तरीके से हम प्रिंटफ में बिटवाइज और का भी हम देखेंगे, जो कि ये मेरा और की है, ये और का। तो आप इसको देखेंगे कि मॉडुलस टी और फिर बैकस्लैश एन और यहाँ पे एक्स और वाई लिखेंगे और यहाँ पे सेमी कॉलम लिखेंगे, तो ये मेरा आ जाएगा इसका फाइव। और इसी तरीके से हम प्रिंटर में bitwise XOR का लिखेंगे, मॉडुलस टी और एन लिखेंगे, बैकस्लैश एन और ए, यहाँ पे XOR बी हम लिखेंगे यहाँ पे, तो ये मेरे आंसर में वन आ जाएगा। तो इसको हम लोग देख सकते हैं practical करके। चलिए हम लोग practical करके देखते हैं।
तो चलिए हम लोग practical करके देखते हैं। सबसे पहले हम कोड में क्या लिखेंगे, कोड में हम सबसे पहले include, include stdio dot H, ठीक, यहाँ से आप इंट मेन लिखेंगे, इंट मेन इतना तो आपको पता ही होगा, ये बेसिक सा चीज़। फिर कर्ली ब्रैकेट आप इतना पढ़ के आ गए, इतना तो आपको ही पता होना चाहिए। इंट एक एक्स नाम का वेरिएबल बना लेंगे, इसमें हम क्या रखेंगे, फोर रखेंगे। इसी प्रकार हम वाई एक वेरिएबल बनाएंगे, इसमें हम फाइव रखेंगे, ये मेरा फाइव हो गया। ये मेरे दो वेरिएबल बन गए। इसका हम बाइनरी नंबर कॉपी पे ही दिखाते हैं आप, लेकिन हमको यहाँ पे बाइनरी नंबर नहीं लिखना है, यहाँ पे हमको डायरेक्टली इंडिविजुअल नंबर रखना है, जो कि ये मेरे ये एक्स और वाई के नंबर हैं। ठीक, अब आप यहाँ से इसको प्रिंटफ कराएंगे bitwise operator में। तो bitwise operator में आप प्रिंटफ इसको क-, इसको कन्वर्ट करेंगे तो आप इसको सबसे पहले क्या लिखेंगे, बिटवाइज, यहाँ पे bitwise, bitwise and, bitwise and आप यहाँ से इसको लिखेंगे और फिर इसी मॉडुलस डी लिखेंगे, मॉडुलस डी और बैकस्लैश एन, बैकस्लैश एन हो गया। और आप यहाँ से इसको क्या करेंगे, यहाँ पे कॉमा के बाहर यानी डबल इन्वर्टेड कॉमा है उसके बाहर आप एक कॉमा लगाएंगे जिसको हम लोग कॉलन कहते हैं। और यहाँ पे आप क्या लिखेंगे, एक्स, एक्स की वैल्यू फोर दिया है और एंड, एंड का हम निक-, हमको निकालना है और फिर वाई की वैल्यू हम रख देंगे, जो कि मेरा वाई बस यहाँ पे रखना है, वैल्यू नहीं रखना है, और फिर सेमी कॉलम लगा देना है। इसी तरह हम इसको कॉपी कर लेते हैं। इसको कॉपी करके हम यहाँ पे और, और एक्स और का भी देखेंगे। यहाँ पे कंट्रोल सी हो गया, यहाँ पे आप कॉपी करेंगे कंट्रोल we और फिर एक और कॉपी करेंगे कंट्रोल we. यहाँ से आप क्या करेंगे, थोड़ा इसको चेंज कर लीजिए। यहाँ पे आप और लिखिए, और, और हो गया। और इसी तरह हम यहाँ पे एंड की जगह पे यहाँ पे और का चिन्ह लगाएंगे, जो कि यहाँ पे और का सिंबल ये है, ठीक। और यहाँ पे भी हम एक्सॉर के सिंबल लेंगे। एक्सॉर का सिंबल आपका यहाँ पे है सिक्स के ऊपर, यहाँ पे मेरे एक्सॉर के सिंबल हो गए, <clears throat> ठीक। और यहाँ पे एंड की जगह पर भी आप चेंज करके यहाँ पे आप एक्सॉर लिखेंगे, एक्स O R XOR, ठीक। अब आप इसको रन कराएंगे तो आपका रिजल्ट वैसे ही आएगा जो कि हम एंड के लिए हम बोले थे फोर आएगा यहाँ पे, और एक्स के लिए जो कि वो मेरे एक्स और वाई की वैल्यू है, और इस और के लिए मेरा वन आएगा, और फिर एक्सॉर के लिए मेरा पे यहाँ पे सॉरी एक्सॉर के लिए फाइव आएगा, और यहाँ पे एक्स यहाँ पे मेरे इसका वन आएगा। तो हम इसको रन करा के देखते हैं, जो कि हम यहाँ पे कमेंट में लिख देते हैं। यहाँ पे मेरा इसका फोर आंसर आएगा, और फिर यहाँ पे मेरा यहाँ पे फाइव इसका आंसर आएगा, और फिर इसका यहाँ पे वन आंसर आएगा। देखिए एक बार रन करा के देखते हैं आता है क्या। तो आप इसको रन करा के देखिए, यहाँ पे कुछ एरर दे रहा है, जो कि यहाँ पे एरर आपका ये है कि यहाँ पे हमको एक्सॉर का सिंबल यहाँ पे लगाना है, जो कि हम यहाँ पे कॉमा लगा दिए हैं। एक्सॉर का सिंबल ये हो गया, और हमको यहाँ पे कॉमा एक लगाना है। फिर इसको रन कराइए, देखिए क्या होता है यहाँ पे। लेकिन हम यहाँ पे एक्स की वैल्यू यहाँ पे गड़बड़ दे दिया है। यहाँ पे हम फिर दोबारा लिखते हैं एक्स एक्सॉर वाई, अब मेरा जा कर के सही हुआ है। इसको रन कराइए तो यहाँ पे देखिए Bitwise And का फोर दिया है, बिटवाइज और का यहाँ पे फाइव दिया है, बिटवाइज bitwise XOR का यहाँ पे वन दिया है। थोड़ा हम यहाँ पे स्पेस दे देते हैं तो ये मेरा स्पेस भी आ जाएगा। तो यहाँ पे हम स्पेस दे देते हैं, जो कि ये मेरे थोड़ा स्पेस में ये आंसर आएंगे। तो आप यहाँ से इसको इस तरह से कर सकते हैं। अब रन कराइए यहाँ पे, तो देखिए यहाँ पे Bitwise And के लिए फोर जो कि हम पहले ही बता चुके हैं, और बिटवाइज और के लिए फाइव और bitwise XOR के लिए वन आंसर आया है। ये मेरे बिल्कुल आंसर सही है, जो कि वो मेरे इंडिविजुअल बिट्स में आए हुए हैं। तो ये मेरे बिटवाइज के ये टॉपिक पे रिलेटेड ये मेरा क्वेश्चन है, और इसका हम लोग प्रोग्राम भी करके देख लिए। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और channel को Subscribe कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही, thank you.